हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल INVESTMENT ka bazar और इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं zomato के स्टॉक के ऊपर, क्योंकि दोस्तों zomato से रिलेटेड एक खबर निकल कर आ रही है और बड़े-बड़े टारगेट्स उस खबर में दिए गए, उस खबर पर बात करेंगे और क्या होंगे कल के यानी 2 जून के टारगेट। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहली खबर पर आ गए, एक घंटे पहले ये खबर निकल कर आई है, इकोनॉमिक टाइम्स द्वारा एक खबर निकल कर आई है। Zomato स्टॉक प्राइस 20 दिन में 60% का उछाल, जानिए अभी और कितना चढ़ेगा ये स्टॉक। आज के दिन शेयर लगभग सेवेंटी नाइन रुपीज एट्टी पैसे तक जाता हुआ देखने को मिला। आप देख सकते हैं सेवेंटी नाइन एटी रुपीज का आज इंट्राडे में हाई था। हाँ दोस्तों, हायर लेवल से जरूर स्टॉक में गिरावट हुई है, बट डेफिनेटली स्टॉक में अब आपको बाइंग करने का विचार बनाना चाहिए, क्योंकि दोस्तों आप देख सकते हैं जब कोई शेयर लगातार तेजी करता है तो उसमें गिरावट आना जरूरी होता है और ये शेयर तेजी भी कर रहा है, गिरावट भी कर रहा है। That means कि इसमें बार टाइम टू टाइम करेक्शन भी हो रहा है एंड आप time to time up movement भी आ रहा है। तो डेफिनेटली ये स्टॉक आपको अच्छा मूवमेंट दे सकता है। और आप देख सकते हैं ब्रोकरेज कंपनियों का मानना है zomato मार्च तिमाही के रिजल्ट जारी किए उसके बाद अधिकतम ब्रोकरेज फर्म इस स्टॉक को लेकर काफी अधिक आशान्वित नजर आ रही है। इन ब्रोकरेज फर्म का अनुमान है कि इस स्टॉक में आने वाले दिनों में अच्छी तेजी देखने को मिल सकती है। और अगर अपन बात करें clsa की, तो clsa ने बाय रेटिंग दी है और दोस्तों टारगेट्स जो दिए हैं वो 90 रुपीस के दिए और प्लस एक और जो ब्रोकरेज है उन्होंने टारगेट्स दिए और आप देख सकते हैं morgan stanley, morgan stanley हमेशा से स्टॉक पर बुलिश रहते हुए देखने को मिले और इस बार भी जो टारगेट्स दिए वो ओवरवेट ही दिए। अभी स्टॉक के प्राइस से लगभग आप देखें तो लगभग डबल का टारगेट दिया है। आप देख सकते हैं ओवरवेट रेटिंग दी है और टारगेट जो दिया है वो है एक सौ पैंतीस रुपए का। तो डेफिनेटली काफी पॉजिटिव आउटपुट दोस्तों आपको निकलता हुआ आता हुआ देखने को मिल रहा है ब्रोकरेज हाउसेस का। और आज के दिन की अगर बात करें तो आप देख सकते हैं हायर लेवल से लगभग स्टॉक में आज साढ़े छह प्रतिशत की गिरावट होती हुई देखने को मिली है। जब कोई शेयर पचास रुपए का सत्तर रुपए होता है डेफिनेटली वो एक बहुत बड़ी अचीवमेंट होती है, लेकिन आज के दिन ये पचास रुपए का शेयर, आप इसका लो देखें 52 वीक लो तो लगभग 50.05 का है, वहां से शेयर आज के दिन लगभग 80 रुपीस का लेवल छूता है। तो ये स्टॉक के लिए काफी बड़ा अचीवमेंट था कि स्टॉक में एक रिवर्सल देखने को मिल रहा है। और टारगेट जो थे मेरे वो लगभग दोस्तों अगर अपन बात करें प्रीवियस दो दिन पहले जब मैंने वीडियो बनाया तो 75 का था, वो रीच हुआ। आज के दिन 79 रुपीस तक का स्टॉक ने लेवल छुआ है। और अब मेरी यही सलाह है कि कल के दिन आप जरूर स्टॉक में बाइंग करें, क्योंकि मुझे लगता है कल के दिन स्टॉक में एक और बड़ा मूवमेंट आने के चांसेस है और हो सकता है कल ये seventy four, seventy four, four point five zero का जो स्टॉक है ये कल के दिन 78 रुपीस तक के टारगेट आपको दे दे। अगर बात करें आप बावन हफ्तों के हाई की तो लगभग 170 रुपीस का स्टॉक का 52 वीक हाई था। जब मार्केट्स ऑल टाइम हाइस पर चल रहे थे तो ये स्टॉक में भी एक भारी तेजी थी। लेकिन अगर अपन 52 वीक लो की बात करें तो पचास रुपए का इसका 52 वीक लो है। जी हाँ दोस्तों, 50 रुपीस का 52 वीक लो है एंड one sixty, one sixty nine rupees का 52 वीक हाई है। ऑलमोस्ट 3 गुना नीचे स्टॉक गिर गया था और वहां से पुल बैक आ रहे हैं। एंड अपन बात कर ले इसके आरएसआई की भी, तो आज आरएसआई में अच्छी खासी गिरावट हुई है। एक टाइम पे आरएसआई 80 के पार आ गया था, लेकिन अच्छी आरएसआई भी लगभग 60 के सिक्सटी के आसपास है। लेकिन अगर अपन बात करें आरएसआई के बेसिस पर तो जब तक आरएसआई 50 के नीचे नहीं आता है तब तक आप लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से अगर बाय करना चाहते हैं तो आप ना ही करें। फिफ्टी रुपीज़ के अगर नीचे आ जाए आरएसआई तो डेफिनेटली उस जोन पे आप लॉन्ग टर्म में स्टॉक में बाइंग कर सकते हैं। एंड अब फाइनली स्टॉक के अगर चार्ट्स की बात करें तो दोस्तों मीडियम लॉन्ग टर्म चार्ट्स मैंने खोले तो वन सेवेंटी रुपीज़ के लेवल से स्टॉक में बिकवाली आती है और लगभग शेयर जाता है सिक्सटी फिफ्टी रुपीज़ तक। एंड फिर एक और पुल बैक आ रहा है और मैं बार बार कहता हूं कि जो पुल बैक है वो नाइन्टी रुपीज़ तक मिनिमम जाता है वो देखने को मिलेगा, क्योंकि जब शेयर इतनी बड़ी गिरावट करते हैं तो पुल बैक्स भी दोस्तों एकदम वी शेप के आते हुए देखने को मिलते हैं। एंड अगर नाइन्टी रुपीज़ का लेवल इसने तोड़ दिया देन हंड्रेड रुपीज़, और अगर हंड्रेड से वन थर्टी के रेंज में शेयर घुस गया तो डेफिनेटली चार्ट पर टेक्निकल टेक्निकली बेसिस पर अपन बात करें तो एक बहुत बड़ा ब्रेकआउट आता हुआ देखने को मिलेगा। वन हंड्रेड का ये शेयर वन थर्टी का लेवल रीच कर सकता है। इसलिए मेरी यही सलाह है कि इन सब लेवल्स को आप ध्यान में रखकर बाय करें। अगर आप अभी बाइंग कर रहे हैं तो नाइन्टी रुपीज़ तक का टारगेट एक से दो महीने के अंदर डेफिनेटली स्टॉक में आ सकता है। बीच में थोड़े थोड़े आपको गिरावट आती हुई देखने को मिलेगी, बस उस गिरावट में आप एडिशन करें स्टॉक के अंदर और स्टॉप लॉस लेकर चलिए। अगर आप स्टॉप लॉस लेकर चलेंगे तो आपको कभी लॉस नहीं होगा। सेवेंटी रुपीज़ का आप परमानेंट स्टॉप लॉस लेकर चलिए, उसके नीचे अगर स्टॉक आएगा तो डेफिनेटली मैं बाइंग नहीं करूंगा, क्योंकि स्टॉक एक बार अगर नेगेटिव ट्रेजेक्ट्री में चले जाता है तो आप देख सकते हैं वन सेवेंटी का हुआ वन फोर्टी, यहाँ पर काफ़ी सारे लोगों ने बाइंग करी कि इतना ज़्यादा नहीं गिरेगा स्टॉक। 140 का शेयर हुआ 120, उस, उसके बाद भी लोगों ने बाइंग करी, देन 100 हुआ, उसके बाद बाइंग आई और आप देख सकते हैं स्टॉक गिर गिर कर लगभग 50 के लेवल्स पर आ गया है। और यहाँ से अगर पुल बैक दोस्तों आप देख सकते हैं 90 रुपीज़ तक आएगा तो ये पुल बैक होगा, तेजी नहीं होगी। पुल बैक अगर आप प्ले कर रहे हैं तो डेफिनेटली आप बाइंग कर सकते हैं, लेकिन अगर आप सोच रहे हैं कि यहाँ से फिर शेयर 170 का ऊपर जाएगा तो ये काफ़ी आप कहते हैं कि दूर होगा। आने वाले पाँच से सात सालों में ऐसा हो सकता है, भले आप कहते हैं कि वन सेवेंटी रुपीज़ का लेवल छुए, अभी थोड़ा चांसेस कम है, क्योंकि अगर अपन अभी बात करें तो कंपनी का लॉस आया था लगभग 240 करोड़ का। जब तक ये कंपनी अच्छे प्रॉफिट में नहीं आएगी, कंसिस्टेंट प्रॉफिट नहीं करेगी, तब तक इसमें आप कह सकते हैं कि ऐसे मूवमेंट्स आते हुए देखने को मिलेंगे, ऐसे पुल बैक्स आते हुए देखने को मिलेंगे। इसलिए उन्हीं पुल बैक्स को प्ले करें जिसमें आप अपना परफेक्ट स्टॉप लॉस लेके चले। अब अगर बात करें आज की, तो आज के दिन में वॉल्यूम में विस्फोट होता हुआ देखने को मिला है। 128 मिलियंस की वॉल्यूम आज इस स्टॉक ने दिखाई है। लगभग पाँच पैसे की तेजी दोस्तों इस स्टॉक में होती हुई देखने को मिली है। इंट्राडे की अगर बात करें तो 75.40 पर शेयर ओपन होता है, ऊपर ओपन होता है। गिरावट थी आज आई थिंक मार्केट में 9 पॉइंट्स ऊपर ही मार्केट खुला था, लेकिन उसके बाद गिरावट आती है। आप देख सकते हैं सेवेंटी नाइन रुपीज़ एटी पैसे तक का स्टॉक हाई लगाता है स्टार्टिंग में, लेकिन फिर वहां से 79.80 से स्टॉक में बिकवाली आती है और लगभग 79 का शेयर 73 का जोन टच करता है। वो तो एडजस्टमेंट्स के कारण आप देख सकते हैं 74 70 का प्राइस हुआ है, वरना स्टॉक माइनस में चले गया था। बट एक सपोर्ट है, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं सपोर्ट लेकर आता हूँ।
तो आप देख सकते हैं दोस्तों स्टॉक का जो सपोर्ट है वो है दोस्तों सेवेंटी टू रुपीज नाइनटी पैसे। लास्ट टाइम जब सपोर्ट था सेवेंटी टू नाइनटी रुपीज, वहां से स्टॉक ने एक बहुत अच्छी तेजी करी थी और सेवेंटी टू नाइनटी से ये शेयर लगभग आपको सेवेंटी नाइन रुपीज तक जाता हुआ देखने को मिला था। तो अगर अपन बात करें कल के दिन की भी, तो कल के दिन एक्सपायरी का दिन है, तो कल एक बड़ा मूवमेंट आप zomato के स्टॉक में एक्सपेक्ट कर सकते हैं। और मुझे लगता है कि अगर ये शेयर सेवेंटी टू नाइनटी रुपीज के जोन में आता है तो आप डेफिनेटली इस खरीदारी करें शेयर के अंदर, क्योंकि कल मुझे लगता है कि स्टॉक आपको पाँच से छह परसेंट का एक बड़ा मूव दे सकता है। मार्केट कैपिटल की अगर बात कर ले तो आप देख सकते हैं मार्केट कैपिटल जो है कंपनी की वो लगभग अट्ठावन हजार आठ सौ करोड़ हो चुकी है, जो कि काफी पॉजिटिव सिग्नल है। एंड अब अगर बात करें स्टॉक के चार्ट्स की, तो जैसा कि मैंने आपको शुरुआती में भी शुरुआत में बताया था, 170 के जोन से स्टॉक गिरा। रेजिस्टेंस की अगर स-, सब अपन बात करें स्टॉक के, अ, सपोर्ट लेवल्स की, तो दोस्तों आप देख सकते हैं इस लेवल्स पर स्टॉक कंसोलिडेट करता हुआ देखने को मिला। सौ रुपए से अस्सी रुपए की रेंज में ये शेयर कंसोलिडेट करता हुआ देखने को मिला। Then फिर गिरावट आती है जब ये शेयर अस्सी रुपए का लेवल तोड़ता है। अस्सी रुपए का लेवल तोड़ा, पचास रुपए के लेवल पर गया और आज के दिन सेवेंटी नाइन रुपीज के जोन्स में आया। और अगर ये शेयर अस्सी रुपए के ऊपर एक दिन भी क्लोज हो गया तो आप कह सकते हैं कि हंड्रेड रुपीज के मीडियम टर्म टारगेट देखने को मिल जाएंगे आपको। तो कल का दिन काफी इंपॉर्टेंट है। कल अगर क्लोजिंग सेवेंटी सेवन के ऊपर हो जाती है तो चांसेस बढ़ जाएंगे स्टॉक के कि एक वापस से रिवर्सल स्टॉक देता हुआ देखने को मिले। क्योंकि अगर अपन इधर चार्ट्स पर देखें तो आप देख सकते हैं सबसे पहले स्टॉक 170, 169 के जोन्स पर गया एंड फिर वहां से बिकवाली आती है 140 के जोन्स पर स्टॉक आता है। Then 140 से 100 विद इन कुछ, अ, मंथ्स, विद इन कुछ आप कहते हैं कि तीन हफ्तों के अंदर स्टॉक आ जाता है। एंड then फिर स्टॉक 80 से 50 के जोन में आता है। तो अगर अपन बात करें तो हायर साइड पर एक ही रेजिस्टेंस निकल रहा है, वो है 80 का। अगर 80 का स्टॉक रेजिस्टेंस क्रॉस कर देगा तो ब्रेकआउट स्टॉक में आता हुआ देखने को मिलेगा एंड then stock आपको 140 से 160 की रेंज में भी जाता हुआ देखने को मिल सकता है। अब अगर बात कर ले दोस्तों तो स्टॉक के पांच दिन के चार्ट्स की, तो पांच दिन में तो दोस्तों लगातार तेजी करिए। 64 का ये शेयर 80 होता हुआ देखने को मिला है और अभी अगर ये स्टॉक कंसोलिडेट कर रहा है तो ये काफी अच्छा सिग्नल है कि यहां से भी तेजी के स्टॉक में चांसेस बन रहे हैं। अगर अपन बात करें टारगेट्स की, तो आने वाले पांच से सात दिनों में ये शेयर मुझे लगता है कि एट्टी फाइव रुपीज तक का टारगेट दे सकता है। तो पांच से सात दिनों के आप नजरिया रख के स्टॉक में बाइंग कर सकते हैं, बट स्टॉप लॉस आपको चेक रखना होगा जो कि सत्तर रुपए का। जी हाँ, सेवेंटी रुपीज का स्टॉप लॉस एट्टी फाइव रुपीज तक के टारगेट के लिए zomato के स्टॉक में आप मीडियम टर्म से लॉन्ग टर्म के लिए बाइंग कर सकते हैं। इंट्राडे के लेवल की अगर मैं बात कर लूं तो कल सेवेंटी टू रुपीज नाइनटी पैसे कंडीशनल बाय होगा। सेवेंटी टू रुपीज नाइनटी पैसे पर अगर स्टॉक आता है तो डेफिनेटली आप इस स्टॉक में बाइंग कर सकते हैं। और इंट्राडे के अंदर सेवेंटी सेवन से सेवेंटी नाइन रुपीज तक के लक्ष्य कल के दिन zomato के स्टॉक में आपको देखने को मिल सकते हैं। तो दोस्तों that's it for video. अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करेगा दोस्तों। Thank you for watching this video.